नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी सादा Blouse Cutting एंड स्टिचिंग। तो ये हम सादा ब्लाउज बना रहे हैं, वो हम एक बचे हुए कपड़े में से बनाएंगे। तो देखिए बचे हुए कपड़े में से हम भी बचे हुए कपड़े में से हम ब्लाउज भी बना सकते हैं। अब देखिए जैसे ये गोल्डन है हमारा कपड़ा और इस तरीके से ये बचा हुआ है। देखिए तो आप लोग सोचेंगे इसमें से हम कैसे ब्लाउज बनाए, ये तो पट्टी सी है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक अस्तर लेंगे, क्योंकि ये सिल्की कपड़ा है तो अस्तर ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमने अस्तर लिया है। अब देखिए अस्तर की जो हम चौड़ाई है, अस्तर की जो चौड़ाई है वो 21 इंच है। तो हम 36 या 38 या 40 चेस्ट का ब्लाउज बना सकते हैं इसमें से। तो यहाँ पे हम बनाएंगे वो 36 इंच का बनाएंगे, तो 3 इंच आ जाएगा हमारा सिलाई के लिए। तो जितना भी आपको चेस्ट रखना है उतना आप अस्तर ले लें। अब इसके बाद हम एक पल्लर छोटा बड़ा करेंगे। पीछे की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जितनी भी आपको लंबाई चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हमारा पीछे का जो पल्लर है वो 15 इंच है कपड़ा, तो 14 इंच का तैयार हो जाएगा। 1 इंच हमने यहाँ पे सिलाई के लिए लिया है। तो अस्तर को हम डबल करके निशान लगा लेंगे। अब हम जैसे डीप गला बनाएंगे तो यहाँ पे लेंगे हम शोल्डर 5.5 इंच और आरोमल लेंगे 6 इंच। उसके बाद यहाँ से गोलाई। सबसे पहले हमें आरोमल की कटिंग करनी है। पीछे का पल्लर अलग रखेंगे। आगे की साइड हमें आधा इंच यहाँ पे कटिंग करनी है, झोलना है। अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे 13 इंच पे, एक सीधा निशान। उसके बाद 1 इंच यहाँ पे लेंगे और तीरे का शेप का निशान लगाएंगे। गले की चौड़ाई लेंगे वो लेंगे हम 2.5 इंच। गले की लंबाई लेंगे 7 इंच। अगर आप चाहें तो 6 इंच की लंबाई भी रख सकते हैं। और यहाँ पे गोलाई। अब हम यहाँ पे लगाएंगे अपने टक्स का निशान। तो जो भी हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारा 36 है तो 9 इंच हमारा फिटिंग का कपड़ा आ जाएगा। अब इसके बाद हम यहाँ पे नीचे प्लेट का निशान बनाएंगे तो 9 इंच का आधा करेंगे। यहाँ पे इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे और नीचे की ये प्लेट आ जाएगी। अब हमारा यहाँ पे टक्स का निशान आएगा, वो आएगा 9.5 इंच पे। 2 इंच की दूरी रखेंगे हम प्लेट में और एक निशान हम यहाँ पे बनाएंगे। 2 इंच की दूरी, एक निशान यहाँ पे, और एक प्लेट हमने यहाँ पे 9.5 इंच है तो यहाँ पे इसी के बराबर एक प्लेट का निशान बना लिया है। अब हम यहाँ पे अस्तर की कटिंग कर लेंगे।
तीरा जुड़ा हुआ है, इसको भी अलग कर लेंगे। अब जैसे हमारा बचा हुआ कपड़ा है इस तरीके से, तो ये डबल है। अब देखिए यहाँ पे हम अपना पीछे का पल्ला रखेंगे। पीछे का जो गला है वो भी हम ढाई इंच की चौड़ाई लेंगे और गले की लंबाई रखेंगे हम यहाँ पे नौ इंच। अब देखिए जैसे हमें कोई कपड़ा अच्छा लग रहा है और कम कपड़ा है तो हमें किस तरीके से निकालना है, तो इसी तरीके से हम बचे हुए कपड़े में से ब्लाउज की कटिंग कर लेंगे। अब ये कपड़ा सिल्की है तो थोड़ा सा हम बड़ा ही काटेंगे। अब देखिए फिर भी ये काफ़ी कपड़ा बचा हुआ है तो गले की पट्टी और डोरी वगैरह भी इसी में से निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा आगे का पल्ला तैयार है। इस तरीके से हमें रखना है कपड़े को। एक पल्ला रखेंगे हम इस तरीके से। अब यहाँ पे अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। ये नीचे का तीरा है तो इसके ऊपर भी अच्छे से सिलाई लगा लेंगे तीरे के ऊपर। और ये हमारा पीछे का पल्लर है और ये कपड़ा बचा हुआ है नेट का, तो इसमें से हम बाजू बनाएंगे। अब देखिए बाजू बनाने का जो वीडियो वो मैंने पहले डाल चुकी हूँ कि आसान और सरल तरीके से बाजू कैसे बनाएं। तो अगर आप पे बाजू की कटिंग नहीं आती है, ब्लाउज की स्टिचिंग नहीं आती है, तो प्लीज़ चैनल में देख लें। वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।